नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल PK EDUCATOR में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करूंगा मैं यूपी scholarship से रिलेटेड एक बहुत बड़ी खबर निकल के सामने आई है कि 2 अक्टूबर तक छात्रों की scholarship इस वर्ष जो है आपके खातों में आने वाली है। अगर आपने यूपी scholarship का फॉर्म फिल किया था, आपके फॉर्म में कोई गड़बड़ी नहीं है, तो आपकी जो scholarship है वो 2 अक्टूबर तक हर हाल में आपके खाते में भेज दी जाएगी। शासन की तरफ से ऐसी तैयारी की जा रही है। और कौन से छात्र हैं जिनकी 2 अक्टूबर तक आ जाएगी और कौन से ऐसे छात्र हैं जिनकी नहीं आ पाएगी, क्या है सारी डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूं मैं आपको। तो अंत तक बने रहिएगा इस वीडियो में, वीडियो को ज़रा भी स्किप मत कीजिएगा। और उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों देखिए, आपके सामने खबर है स्क्रीन पर कि चार दशमलव पंचानवे लाख यानी चार लाख पंचानवे हज़ार छात्रों को छात्रवृत्ति का भुगतान 2 अक्टूबर तक हो जाएगा। और इतने कम छात्रों को ही छात्रवृत्ति का भुगतान 2 अक्टूबर तक क्यों होगा? बहुत सारी मात्रा में छात्रों ने आवेदन किया है, बहुत बड़ी संख्या में। उन छात्रों का क्या होगा, कितने लोगों की आएगी और कौन-कौन से शेष रह जाएंगे, सारा कुछ मैं डिटेल में बताने वाला हूं। आप वीडियो पे बने रहिएगा, ठीक है। तो देखिए, सीएम का आदेश, तैयारी में जुटा एनआईसी और समाज कल्याण विभाग। सीएम का आदेश है कि 2 अक्टूबर तक छात्रों को, जो पात्र छात्र हैं, उनकी छात्रवृत्ति उनके खाते में दे दी जाए। इसकी तैयारी में एनआईसी जुट गया और समाज कल्याण विभाग तैयारियां तेज कर दी हैं। तो देखिए, प्रदेश सरकार 2 अक्टूबर तक चार दशमलव पंचानवे लाख विद्यार्थियों के खातों में छात्रवृत्ति के साथ शुल्क भरपाई की राशि भेज देगी। इसके लिए एनआईसी और समाज कल्याण विभाग तैयारियों में जुटा है। ऑनलाइन आवेदन पत्रों की गहन जांच की जा रही है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने रिन्यूअल श्रेणी के छात्रों को 2 अक्टूबर तक भुगतान के आदेश दिए हैं और जो फ्रेश श्रेणी के छात्रों को है 26 जनवरी तक भुगतान कर दिया जाएगा। तो देखिए, जो प्रदेश सरकार 2 अक्टूबर तक चार दशमलव पंचानवे लाख विद्यार्थियों के खाते में छात्रवृत्ति और शुल्क भरपाई की राशि भेजने की बात कर रही है, जिसकी तैयारी में एनआईसी और समाज कल्याण विभाग जुटा है। तो ये वो छात्र हैं जिनका रिन्यूअल हो, यानी कि दूसरे ईयर उन्होंने फॉर्म भरा हो, को किसी भी कोर्स के पहले साल भर चुके हों या दूसरा साल उनका हो, तो वो रिन्यूअल श्रेणी होती है। तो वो छात्र रिन्यूअल के हों और उसके बाद उन्होंने फॉर्म भरकर 20 अगस्त तक कॉलेज में जमा कर दिया हो, और केवल जमा करने से मतलब नहीं है, जमा हो गया है कॉलेज में तो कॉलेज द्वारा उसको फॉरवर्ड भी कर दिया गया हो, तो ऐसे छात्रों को 2 अक्टूबर तक मिल जाएगी। इसके अलावा जो शेष रहेंगे, चाहे वो रिन्यूअल को हों या फिर फ्रेश के हों, फ्रेश के भी करीब छाछठ लाख लगभग विद्यार्थियों ने आवेदन किया है इस वर्ष scholarship के, तो चाहे फ्रेश के हों चाहे रिन्यूअल के, चार दशमलव नौ पाँच लाख छात्रों के बाद जो भी छात्र बचेंगे उनकी scholarship 26 अक्टूबर 2020 तक आ जाएगी। तो चलिए और डिटेल में बात करते हैं। देखिए 26 जनवरी तक फ्रेश श्रेणी के छात्रों को भुगतान कर दिया जाएगा। चालू वित्त वर्ष में करीब छाछठ लाख विद्यार्थियों ने योजना का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन किए हैं। इनमें सामान्य, अनुसूचित जाति व जनजाति, पिछड़ा वर्ग व अल्पसंख्यक वर्ग के विद्यार्थी शामिल हैं। अभी तक कक्षा 11 और 12 के दो दशमलव कुछ लाख विद्यार्थी रिन्यूअल श्रेणी में आवेदन कर चुके हैं। इनमें से एक दशमलव पैंतालीस लाख विद्यार्थियों के द्वारा एकदम सही डाटा पाया गया है। ठीक है, जो उनका डाटा था बिल्कुल ठीक पाया गया है, तो उनका जो है वो आ जाएगा 2 अक्टूबर तक। देखिए ऑनलाइन आवेदन पत्रों की गहन जांच भी हो रही है, तो जैसे ही और भी कोई अपडेट आएंगी तो ऐसे छात्र जिन्होंने रिन्यूअल श्रेणी में हैं और जिन्होंने अपना फॉर्म 20 अगस्त के पहले भर दिया था, उसको कॉलेज में सबमिट कर दिया गया था, कॉलेज द्वारा उसको फॉरवर्ड भी कर दिया गया था समय से बीस दो सितंबर के पहले, तो ऐसे छात्रों को 2 अक्टूबर तक scholarship मिल जाएगी खाते में। और जो छात्र शेष रहेंगे वो परेशान बिल्कुल ना हो, उनकी scholarship अगले वर्ष जनवरी में यानी 2020 जनवरी में 26 जनवरी तक आ जाएगी। ठीक है, तो ये थी न्यूज़, आपको ज़रूर पसंद आई होगी जानकारी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसी ही लेटेस्ट वीडियोज़ scholarship और न्यूज़ से, एजुकेशनल न्यूज़ से रिलेटेड लेकर आते रहते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।